नमस्कार भविश्यन अधिकरी मित्रो तो आज आपने नवी एक सिरीज शुरू करवा जहे रिया छिए कि जेमा प्रिवेशर क्वेश्चन है छे तेनों सोलुशन करी शुँ तेने रिलेटेड जगोई थियरी है छे तो देट डिस्कस करी शुँ कि जे आउनारी प्रिलिमनेरी एक्जाम छे तेमा हेल्फूल थाशे अवे आज शिरीज शे तेना थी तमने शु बेनिफिट थाशे कि जनरले आपने जेरे प्रिलिम नजीक होई तो छेले लेवानेला थोड़ा पेपर्स नों सोलुशन जोता होई छे तो ते सोलुशन थाशे अने जेते क्वेस्चन साथे रिलेटेड जेकोई थीयर ये शे तो ते पन डिस्कस करी शुँ के जेहल्फूल थाशे तो शरू करिया एक पेपर छे एडवेटाइज में पर बंदर इरिगेशन नों जे छेले लेवानेलोतु तो शरुप्रसम में पेलो क्वेस्चन परसंटेज अफ एल्यूमिना इन गूड ब्रीक अर्थ शुड वहरी फ्रों तो अमों क्वेस्चन छे ते थीरी बेजा छे त तो शरुप्रताम सौथी बदर परसंटेज वह सिलिका के जेनू पच्चाथी साइट परसंटेज लू परसंटेज वही शे तेना थिशू थाई तो क्रेकिंग, श्रिंकेज अने वार्पिंग अशे ते ओचू थाशे त्यार बाद यूनिफोर्म शेया पावशे ब्रीक ने अवे शिलिका वधी जाई तो ब्रीक्स ने ब्रिटल बनाव शेया अवे एल्यूमिना ने वाद करिये तो एल्यूमिना नू परसंटेज 20-30% होई जे प्लास्टिसी इंपड करे के जेथी ब्रीक ने कोई पनो शेप माँ मॉल्डिंग करी शेकाई अवे जारे एल्यूमिना नू परसंटेज वधी जाई तो त्येयर सिरंके जने वार्पिंग थाजे के जारे ड्राइंग रशी ब्रीकने चारे आवे लायम निवाद करिये तो सारे बीक माड़े पांच परसंदिवदरya लायम ना हो जोगे लायम नो यूस निवाद करिये तो हुदी पक्तारी के वरते हैं तेर बाध आयन वखसाड से 5-6% जेतल लोग से कलर इंपर्ट करें से अने तेपना फ्लक्स तरीके वर्तेशे त्यार बाद मेगनेशिया के जे कलर इंपाट करशे यलो इस कलर अने श्रिंकेश पन घटाड़ेशे तो आवाद था यलोग यलोग कम पोजीशन नी ब्रिक ना है साउडनेश सेघंट इस टेटेट बाई चैतली रेपरेटच्छ वंड़ माजे विकित इपरेटच्ट सेज ये शेटिंग टाइम माटे यूस थाई आने कंसीस्टन्सी मो इस चन्सीन च्रों माटे त्यरबाद कमपरेसिस स्रिंध डेार परेसित्वर स्पि piht माटे यूस थ के आजिए के जम आहाजे सेंट्रल पोर्षन आ से के जहने पीथ के आहाजे तरबाद हाट गोड़ाँ होचे यसे जहने पाच्छब सेफ़ पूर चैरबाद केम्वियम लेयर इनर बार्ख आउटर बार्ख नजे रेश्च देखाए जे के जहें medullary rays के जैने बाद थाई है ओप्शन तो टिंबर ना क्वेस्टन तो चारबाद separation of core segregate from water during transportation of concrete के हो या आपड़े option उपर दिकरिये तो bleeding bleeding मतलब जो था के water surface उपर आवी जाशे चारबाद creeping तो यह उप्शन सेने cohesion तो यह पन जाब ना होई शेके segregation यह साच विजा मट्रेल माथी रिमूवती जाई शर्फेस उपरावी जाई से और कार्बन कंटेंड होई तो कास्टेंड नो किटल होई तो कास्टेंड माट याज राखानों के maximum होई ते टिक करवानों तो 24 टका जे 0.15 थी 1.5 अथो 0.3.5 यह जे 0.3.5 छे लो कार्बन स्टील जे जारे आवे को रेंज से नी 0.15 थी 1.5 चला माटे 2.24 यह जे आंसर रिशे वे क्वीक लाइम से तो तेहने माटे थीयरी से के कैल्सिम कार्बोनेट नो जे किल्सिनेशन क्रहा हमकर मावे उन्याना करें कहब आखे माखे删 कैल्सिम लोकशाब और यह जे क्वीक लाइम से क्वीक क्वीक लाइम कजिह क्वैसन मां पुछी हमावेलः हतु प्रोडख्ट लेफ्ट हीमिड़ी after the calcination of pure limestone. कार्बोनेट टोफ लाइम यहा कोई बनतून थी, चारबाद लाइम विकली टिटेद विट विट वोटर, जने श्लेकर लाइम के वाईजे, लाइम मा जरे वोटर एड करोम आवे, चारे जे तेनों श्लेकिंग थाईजे, तो तेने श्लेकर लाइम के वाई है, तो विक लाइम देने के वाई, जो इसे कहले, कलिश्यू ओक्साड प्लस जरे वोटर रेड करोम मा आवे, तो सी यह ओएज ट्वाइस, कलिसियू है विटरोक्साड, के जने श्लेकर थाध वा, अधिवाइड आईडाटेाड राइंग वाशी तैरबाद तो अधिवाथ कॉंपलेट फेक्टर प्याटल सब्सक्राइब पंचावल यह मिडियम वरकाबियूटी इनिकेट करें है तो आजय में नेग्स्ट स्केशंग से रेश्यो अब लेटरल स्ट्रेंट टू लिनियर स्ट्रेंग कि जहने पउजयन रेश्यो कहिए जह मोडिलोस ओफ इलास्टिसिती कि जह स्ट्रेस वर्स इस अब जग्राफ मलें कि तैना स्लोप नहीं जहीं मतलब stress अने strain ना ratio ने कि जैने youngs module modulus of elasticity बान के बाई जै जैर बाद modulus of rigidity एकले के जी कि जैर स्यर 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 ना ratio ने के बाई जैर बाद elastic limit कि जैर के ductile material पर tensile load apply करवा मावे ने तेनो graph plot करवा मावे stress versus strain ना कि तेनो एक point छे elastic limit के elastic limit पेला जैर लोड apply करवा मावे तो बोडी से ते बोतान original shape ने size regain करी ले शे तो ते बाद ते elastic limit ने अवे which one of the following theories is suitable for brittle material के जह मा maximum principle stress theory जवाब आवे जह आवे brittle material मटे ये theory जिये maximum principle stress theory आने maximum principle strain theory अचला principle शिबद आवे तो ते brittle material मटे जह एव याद रखी श्काय Maximum Principal Stress Theory अगनां ची रहें कायन्स थेटुरिय। एक्षाम में अन्यारेक्छ पूच्छ लेजे के रहें को मसा पूच्छ के अधिड थैटुरेबल चे अधिबल लामिस थेटुरेबल जोगवी जोई तो या ब्रिटल मटे शूट हरी झार्ब दो मैक्सिमुम् प्रिंसेपल स्क्रेंग्सिंपल स्ट्रेंग्स यसक्ट वीलिगHHH करना करता ओच हो जोई सुटता नहीं आज्य को अए चिक्थार यिद हर् millennia शोटे पर शुटे बिखे ना हुकर में हो जे अुत अबरता साथा पर शुटे पर गशे यहार, फिरसी बना में खंड सन्र determinar theory ना जी एस ना एक पेपर मा पुछायलू जी डायरेक पुछ लीटुके वेलटामी थियरी जे तेकवाना माटे शूटेबल जे तो आपना डक्टाल मेटरिल माटे शूटेबल जे त्यार बाद मेक्सिवाम शियर स्ट्रेइन एनर्जी थियरी अथुवातो डिस्टोर्शन एनर्जी जैने हुबर, हैंकी, वान, मैसीस अगेरे नाम थी पन जा उलखोमा आवे जैने एक्वेशन याद राकू अर्खी शकाई अवे जे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन चे अलग लग थी फेलर थियरी शना ते चे तो मेक्सिवाम प्रेंशिपल स्ट्रेइस थियरी यमाटे रेक्टेंगिलर शे शेप होई जो आ रेक्टेंगिलर शेप पॉलो जे क्वेशन चे ते बत्रिशन नमाने जे अडवेट ब हुझने दवरेक्टेंगें एक्रिष्न को य finds अड़ बटेजमेनर शेप अन्वन के लिखेंगवेटी 507 यमाट पूलो। से टने मेक्सिवाम मेक्सिवाम स्रेंड शेभी य XV मेक्सिवाम मेक्सिंट रेक्स होई लाफिकम स्रेंड अंड बटेरी यिवमाल शेप अनौ थे ये ये फाइन करवानों कि दूशे मेक्सियों सीर स्टेस्ट तो आथ नियुक्त आथ तो आथ तो आधर तमेश्च ग्राफिकल मेफड़ ती करेशे को अथ तो एक्वेसं पर ती करेशे काई तो हुँ एक्वेशन थे उपड़ा थी वदारे प्रिफर करो जो कि सिग्मावन माइनस सिग्माटू भाई टू कि जहमा सिग्मावन से थे हंड्रेट जे सिग्माटू से थे कंप्रेस्य होगा थी माइनस नेकिटिव साइन लें देली जे तो इजी से अबैर आए सेक्शन थे ले और तो ट्रांज्वर्स सीयर फोर्स अ विच लेयर मेक्शिय। सिग्विक्शिय। सिग्माटू से भाई जोराँ जीडलाँ आमा जे mostly central portion परवो जे पना जे H section जे तरबाद आजे B टुप मा जे rhombus section जे तरबाद जे plus sign जे तो आना याद राखव जिरू ही जे कानके तेमा maximum वच्च अन्ती जोह माल तु अलग्जिगे जोह माल जे पागलबदी ये a bar of 400 mm length and a uniform cross section V cm diameter is subjected to tensile load of 50 kN assuming modulus velocity value आपेली इसे elongation find करवानु जे तो delta L बराबर PL by A कि जे मा पी निवेल्यू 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 मुकता 1 upon pi छल्ले वाते जे मतले 1 by 3 तो ये वो एजुम करी शे के point 3 निया आसपास जोह बाव हो जोह कि जे पॉ आपेलों करी शेको से थे एंगल अब ट्विस्ट इज ब्लेंक अने प्रपोर्शनल टू टू ट्विस्टिंग मोमेंट तो अजे तोर्जन नो शुत्र से ती बाई जे इस इकल टौ बाई आव र इस इकल तो सी थिटा बाईल जे माँ आपी शे टोर्क से जे शे ते पोलर म मोमेंट ओपिनर्श है जार बाद शेयर स्टेस रडियास सी थीटा मतलब अंगल अब ट्विस्ट अने अले लेंट अब मेंबर के जे माँ थिटा जे अने टी शेदे डायरेकले प्रपोर्शनल जे तेम्परेचर स्टेस डेवलोप इन बार डिपेंस अपन विच अपन स्टेस डिटाए जोरी सिगमा इज उखलो उने डेल्ट अलब अब अलफा टी तो आना परती साबित करें लुचे डेल्ट अलब मतलब स्टेंट इस इक अईकल ता इन्टु मोडिलोस अब इलस्टेस करता श्यास मुटरा से श्यास इस इकल टो अलफा टी ए तो एज़ से को coefficient of linear response in alpha change in temperature T and young modulus E तो बदा उपकर डिपेंड करशे maximum bending moment in a simply supported beam जिनी length L loaded by a concentrated load W at mid-spun तो एक्दम simple जे के आरेते जे तो load center में लगता होती इन a symmetrical जे तो W by 2, W by 2 reaction हाओ जे तो अवे center पर bending moment फाइन कर वी तो load into perpendicular distance एले W by 2 into L by 2, W by L by 4 तो एजी छे तो एजी छे पाइन के जा बेंड मोमें शेते पोता नी साइन चेंज गरे a simply supported girder has a span of 12 mm, sorry, 12 meter बसो के लिए तो नो wheel load move from one end to the other end on the span of a girder find the maximum bending moment which can occur at a section 4 meter from left hand left hand t4 meter पर हो जारे बिसो किलो नोड लगतो होई तो तो त्यारे लोड नी नी नीचे moment केटले आवे तो एक्वेशन से W A into B by L एक्वेशन उपर मुकता उजी ले आंसर मली जाएजी a cable carrying a load of 10 kilo newton per meter run of horizontal span is stretched between support 100 meter apart the support are at the same level and the central deep is 8 meter find the horizontal reaction development the support तो जा आट जोड एक्वेशन से H is equal to W L square by 8 H तो simply तेमा value पूर करता answer मली जाएजी अगर वोडिये वें दा स्ट्रॉक्चर माइबरेट्स विदाओ नी एक्स्टर्नल डायमें डायमीक excitation then the structure is said to be under तो आओ क्वेशन आवे जारे अंदा जो लगाड़ी सिकाई के कोई एक्स्टर्नल लोड छे नहीं तो फ्री वाब्रेशन अस्ता जे अंदा जो लगाड़ी सिकाई एक्स्टर्न तिपाँ थी रितमें जोई शेकाऊ फी अबरशन थे खरी वाब्रेशन ज एक्स्टर्न खरींख कोई तो आइस्टर्नल जोई लोडायमें ज्ट शाया थाट फेल बश्ट करी प्राट दिश्ट्ज कुटेश्टर्नल जोई लुटंदा भाड़ी डिश्सल्टर्नल धर रख थीश्सल्टर्नल डहिए यां घर दि इस्टिफनेश वाई ते मेंबर ने प्रमाने तेमां डिस्टिबूट थाई जे सम अब दिस्टिबूशन फेक्टर जोएट वन वाई ने डिस्टिबूशन फेक्टर टोग केंटिलिवर इस जीरो कानके जाएपनेश जीरो होई जे अवे इन पिन जोएटेंट ट्रस शोन इन दो फिगर तो स्टेटिक डिग्री ओफ इन डिटर्मिनसी बिदम सिंपल छे के जिमां एम प्लस आर माइनस तू जे ओल एक्वेशन परती मुली जाएज नमबर अफ मेंबर शे ते अग्यार छे चार रियक्शन बनने ही जोवती बे आवाद थाई एसे धर बाद बिलिंग मट्रियल आने स्वाम ना क्वेशन जोया नेक्स वीडियो महा तेन आगलना क्वेशन डिसकस करीशी थेंक्ट्यू जय हिंद जय जय गर्वी गुजरात